दोस्तों, आप सभी के एक बार फिर से LTS में स्वागत है। इरेडा आज लिस्ट हो चुकी है और इस कंपनी का जो अभी प्राइस है, आप देखेंगे इसका जो स्टॉक प्राइस करीब जो समय हो रहा है इस समय बारह बज के अट्ठावन मिनट और उनतीस तारीख यानी कि उनतीस नवंबर को उनसठ रुपये चालीस पैसे की प्राइस पे ट्रेड हो रहा है, यानी कि 85.63 परसेंट बत्तीस रुपये इसका आईपीओ प्राइस था, तो उससे बढ़ के अच्छा खासा लिस्टिंग गेन दिया है। ओपन हुआ ये करीब पचास रुपये के आसपास और अपर सर्किट इसका है साठ रुपये, यानी कि यहाँ पे फ्रीज हो जाएगा। वॉल्यूम अच्छा खासा इसमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है करीब तिरपन करोड़ के आसपास। इसकी जो मार्केट कैप है वर्तमान दिखाई दे रही है पंद्रह हज़ार नौ सौ अड़तीस, यानी कि सोलह हज़ार करोड़ के आसपास आप मान के चल सकते हैं। मिड कैप की कंपनी बन गई है और प्राइस टू बुक वैल्यू इसका 2.29 है। तो देखा जाए जिनको आईपीओ में अलॉटमेंट मिला होगा उनको काफ़ी अच्छा खासा, करीब करीब कम नहीं तो डबल के आसपास है। बत्तीस रुपये की आईपीओ प्राइस वाला अभी फ़िलहाल साठ रुपये के आसपास ट्रेड हो रहा है। और ये देखिए, हमने इस पे वीडियो बनाया था, आईपीओ में भी आप लोगों को जानकारी दी थी इरेडा आईपीओ में आवेदन करें या नहीं करें, तो इसमें हमने कहा था कि आप ज़रूर कीजिए। और साथ ही उन लोगों के लिए दो तीन दिन पहले हमने वीडियो बनाया था जो लोग लिस्टिंग के समय लेना चाहते थे, जब आप वर्ल्ड कप का लुत्फ उठा रहे थे तब हम आपके लिए इस कंपनी पर रिसर्च कर रहे थे। ये हमने एक वीडियो बनाया था, इसमें कंपनी के बारे में हमने विस्तार से चर्चा की थी, किस प्रकार की कंपनी है, क्या करती है, क्या वैल्यूएशन था, फ्यूचर क्या हो सकता है, उस पर सारी जानकारी हमने आपको दी थी। अब इरेडा के बारे में फिर से हम आज की जानकारी बता दें। उस दिन हमने कहा था कि जब लिस्ट होगी तो हम जानकारी देंगे कि वर्तमान समय क्या स्थिति है और क्या भविष्य हो सकता है। सबसे पहले समझना है कि इरेडा कंपनी करती क्या है। इरेडा एक ऐसी कंपनी है जो रिन्यूएबल एनर्जी के लिए जो कंपनियां काम करती हैं, मान लीजिए कोई सोलर पावर के तहत विद्युत का निर्माण कर रही है या फिर हाइड्रो पावर या फिर या अक्षय ऊर्जा जो टरबाइन एनर्जी वाला वहाँ से उत्पन्न कर रही है, तो उन कंपनियों को अगर Finance की ज़रूरत पड़ती है तो इरेडा उनको फंडिंग करती है, चाहे गवर्नमेंट की कंपनियां हो चाहे प्राइवेट कंपनियां हो। गवर्नमेंट ने ऐसा आ, कर रखा है व्यवस्था कि नहीं सिर्फ गवर्नमेंट कंपनियां ही नहीं, प्राइवेट कंपनियां भी इस दिशा में आए, अगर उनको फंडिंग की ज़रूरत है तो अप टू 90% तक फंडिंग लेके वो काम कर सकती है, जो भी उनकी प्रोजेक्ट की कॉस्ट है। ठीक है, तो ये कंपनी फंड कर रही है। तो चूंकि रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर वर्तमान जो सरकार है वो ज़्यादा फोकस है, मिनी रत्न से महारत्न कंपनी बनने जा रही है, तो होता क्या है कि जब महारत्न बन जाती है तो एक तरीके का एक रेटिंग बढ़ जाती है। जैसे कि अगर आपका सिबिल स्कोर है तो अगर आपका सिबिल स्कोर बहुत कम है तो उस हिसाब से आपको ब्याज दर जो है ज़्यादा देना पड़ेगा जब आप लोन लेंगे। लेकिन वहीं पे अगर आपका सिबिल स्कोर अच्छा है, 800 से 9 के बीच में है, तो आपको जो है चाहे होम लोन हो चाहे कोई भी अन्य लोन हो, बजाय अदर आपको इंटरेस्ट जो है कम पे करना पड़ेगा, मानी कि अच्छा ऑफर देंगी बैंक्स। इस तरीके से ये कंपनी जब महारत्न हो जाएगी तो ये जो पैसा उठाएगी, फंडिंग उठाएगी और आगे लोन देगी, तो जो कॉस्टिंग होगी उसकी कम होगी क्योंकि रेटिंग अच्छी हो जाती है।
तो इस वजह से भविष्य में इस कंपनी को फ़ायदा हो सकता है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि गवर्नमेंट जो है जिस चीज़ को चाह ले तो चिट भी उसकी पट भी उसकी। आप समझ सकते हैं किस प्रकार से आईआरएफसी के बारे में लगातार हम वीडियो बनाते रहे हैं। बीस रुपये यानी पच्चीस रुपये पे लिस्ट हुआ था, पच्चीस रुपये का आईपीओ प्राइस था, बीस से पच्चीस रुपये बहुत दिनों तक टहलता रहा। जिन्होंने भरा होगा तो आज अच्छा खासा पैसा बना चुके होंगे, या फिर आरवीएनएल या फिर माजेगांव, इस तरह की कंपनियों में अच्छा खासा पैसा बना जिन पे हम नज़र रख रहे थे। इरेडा में भी ऐसी उम्मीद की जा रही कि इसका फ्यूचर ब्राइट हो सकता है। बस थोड़ा सा एक हर्डल वही नज़र आता है कि 2024 में क्या परिस्थितियां होंगी, जो भी गवर्नमेंट आई, अगर हो सकता है कि नई गवर्नमेंट भी जो बने वर्तमान सरकार के अलावा, तो वो भी हो सकता है कि रिन्यूएबल एनर्जी को लेके आगे बढ़े, और नहीं बढ़ती तो फिर क्या होता है, ध्यान नहीं देती कंपनियां, बहुत सारे सेक्टर्स ऐसे होते हैं तो कुछ पॉलिसीज़ वगैरह चेंज हो जाती हैं, तो थोड़ा सा वो रिस्क हो सकता है। अदरवाइज़ देखा जाए कंपनी का फ्यूचर जो है ब्राइट है। ये सरकार किसी भी सेक्टर में या किसी भी कंपनी में हाथ रखती है तो वो कंपनी भागने लगती है, और गवर्नमेंट को चाहिए पैसा, इसलिए देखा ऑफर फॉर सेल इस कंपनी पे लेके आए तो उनको पैसा चाहिए था। अगर ये कंपनी भविष्य में कमाती भी रहेगी, अगर मान लीजिए कई गुना नहीं भी हुई, एक MULTIBAGGER नहीं भी बना, तो भी आपको डिविडेंड अच्छा मिलता रहेगा। बट मुझे लगता है कि एटलीस्ट जिस प्रकार से इसको पीएसयू कंपनी होते हुए बाज़ार ने इसको इतना वैल्यूएशन दिया, इतना भाव दिया है कि सीधे डबल के करीब जो है इसकी लिस्टिंग हुई है, यानी कि लिस्टिंग के डे ही डबल हो गया पैसा आपका। तो ऐसा लग रहा है कि इरेडा अच्छा परफॉर्म कर सकता है भविष्य में। हो सकता है कि पाँच छः महीने या एक साल में ही करीब अच्छा गेन दे जाए। और वाकई देखा जाए वर्तमान समय तो काफ़ी तेज़ी यहाँ पे लिस्टिंग गेन है, तो एक प्रॉफिट बुकिंग भी बन सकती है, तो कुछ कहा नहीं जा सकता। इसलिए शॉर्ट टर्म पे इस पर कुछ कहना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन जिनका पॉइंट ऑफ व्यू है दो से तीन साल, उनको बढ़िया रिटर्न मिल सकते हैं। जिस प्रकार की कुछ पास्ट की कंपनीज ने परफॉर्मेंस दी है, जैसे जैसे क्वार्टर दर क्वार्टर इनके रेवेन्यूज़ अच्छे आते जाएंगे, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती जाएगी, वैल्यूएशन उस हिसाब से एडजस्ट होता जाएगा। इसी तरीके से आप जो अन्य Finance की कंपनियां हैं, चाहे आप पीएफसी देखें या फिर आरईसी देखें या और भी देखें, गवर्नमेंट की बहुत सारी कंपनियां जो अदर सेक्टर्स की भी हैं, not only Finance की, तो वो भी अच्छा खासा गेन दे चुकी हैं, चाहे एनटीपीसी हो चाहे और भी कुछ अन्य Stocks हों। तो पावर की कंपनियां काफ़ी अच्छा भविष्य में करेंगे, खासकर ग्रीन एनर्जी वाली, और इसको Finance करने के लिए ये कंपनी भी अच्छा पोटेंशियल रखती है। तो ये रहा दोस्तों एक छोटा सा वीडियो, हमने कहा था कि इस पर हम अपडेट करेंगे, तो आज हमने जो है यहाँ पे वीडियो बना दिया। Thank you for watching this video friends.